हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel villagers concept में। तो दोस्तों, आज के सेशन में हम लोग एक बार फिर से भारत के भूगोल टॉपिक से एमसीक्यूज को कवर करने जा रहे हैं। और फ्रेंड्स, आप लोगों को बता दें कि अभी हम लोग एक किरण पब्लिकेशन का जो समान अध्ययन का बुक लॉन्च किया गया है उसी को हम लोग कवर कर रहे हैं। और फ्रेंड्स, इस बुक में टोटल छह प्लस एमसीक्यूज दिया हुआ है टॉपिक वाइज। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे होंगे तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में बेल आइकन होगा उसको प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसको शेयर जरूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आज के सेशन में हम लोग क्वेश्चन नंबर चार सौ चौहत्तर से लेकर पाँच सौ पचासी तक के एमसीक्यूज कवर करेंगे। और इस बुक में टोटल भारत का भूगोल टॉपिक जो है इसका टोटल छह सौ बावन एमसीक्यूज दिया हुआ आप लोगों को ये भी बताते चलें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। और इस क्रम में हम लोग सबसे पहले यहाँ पे देखने देखेंगे क्वेश्चन नंबर चार सौ चौहत्तर को, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या रहा है कि भारत के किस शहर में हीरा तराशने का कार्य उद्योग है? भारत के किस शहर में हीरा तराशने का कार्य उद्योग है? तो देखिए सही आंसर इस क्वेश्चन का यहाँ पे ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, यानी कि सूरत शहर में है, ठीक है। गुजरात के सूरत शहर में हीरा तराशने का कार्य उद्योग है, ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य स्थित है। विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य स्थित है, कहाँ पे स्थित है? तो यह स्थित है बिहार में, ठीक है। कहाँ स्थित है? यह बिहार में स्थित है, बिहार के भागलपुर जिले में, याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ जो दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर हो जाएगा फोर सेवेंटी सिक्स। देखिए कह रहा है कि भाभा परमाणु शोध केंद्र का मुख्यालय कहाँ है? भाभा परमाणु शोध केंद्र का मुख्यालय कहाँ है? सही आंसर है इस क्वेश्चन का मुंबई में, ठीक है। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र जो है इसका मुख्यालय कहाँ पे है? मुंबई में है, याद रखिएगा। और फ्रेंड्स आपको बताते चलें कि इसकी स्थापना हुई थी 1954 यानी कि उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में, आप लोग ये भी याद रखिएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा सही आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में से किस राज्य में सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? निम्नलिखित में से किस राज्य में सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? तो सही आंसर है इसका देखिए ओडिशा राज्य में, ठीक है। कहाँ है? ओडिशा राज्य में स्थित है ये, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा यहाँ पे चार सौ अठहत्तर। कह रहा है इसमें कि भारत का राष्ट्रीय युद्ध स्मारक किस शहर में है? भारत का राष्ट्रीय युद्ध स्मारक किस शहर में है? तो यह कहाँ है फ्रेंड्स? यह हो जाएगा यहाँ पे देखिए नई दिल्ली में, ठीक है। कहाँ है यह? नई दिल्ली में है, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से राज्य की राजधानी ईटानगर है? निम्नलिखित में से कौन से राज्य की राजधानी ईटानगर है? सही आंसर है इसका देखिए अरुणाचल प्रदेश जो है इसी की राजधानी कहाँ है? ईटानगर। तो ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए नेक्स्ट यहाँ पे कह रहा है कि कांडला नगर मुख्यतः किसके लिए जाना जाता है? कांडला नगर मुख्यतः किसके लिए जाना जाता है? तो यह जाना जाता है प्रमुख समुद्री बंदरगाह के लिए, ठीक है। किसके लिए? प्रमुख समुद्री बंदरगाह के लिए। ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो दिया हुआ है कह रहा है कि रांची शहर निम्नलिखित में से किस राज्य की राजधानी है? रांची शहर निम्नलिखित में से किस राज्य की राजधानी है? तो फ्रेंड्स आप लोग जानते ही होंगे झारखंड की राजधानी कहाँ है, रांची। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हो जाएगा चार सौ बयासी और इसमें कह रहा है कि लद्दाख, गिलगिट और पाकिस्तान से होकर कौन सी नदी बहती है? लद्दाख, गिलगिट और पाकिस्तान से होकर कौन सी नदी बहती है? कौन सी नदी है वो? तो फ्रेंड्स वह नदी है देखिए सिंधु नदी। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किस राज्य में अवस्थित है? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किस राज्य में अवस्थित है? सही आंसर इस क्वेश्चन का यहाँ पे देखिए हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट राइट आंसर हो जाएगा देखिए असम में, ठीक है। क्या हो जाएगा? असम इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे कह रहा है कि वाल्मीकि टाइगर रिजर्व किस जिले में स्थित है? वाल्मीकि टाइगर रिजर्व किस जिले में स्थित है? सही आंसर इस क्वेश्चन का यहाँ पे देखिए पश्चिम चंपारण जिले में स्थित है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व। तो ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स। देखिए इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में एशियाई सिंह पाए जाते हैं? निम्नलिखित में से किस राज्य में एशियाई सिंह पाए जाते हैं? तो यह पाए जाते हैं गुजरात में, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस शहर में भारत की प्रथम रेल यूनिवर्सिटी स्थित है? किस शहर में भारत की प्रथम रेल यूनिवर्सिटी स्थित है? तो यह स्थित है वडोदरा में, ठीक है। कहाँ है? वडोदरा में स्थित है। और यह वडोदरा कहाँ है? तो यह गुजरात में है। ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर एटी सेवन, यानी कि चार सौ सत्तासी नंबर का क्वेश्चन होगा। ये कह रहा है इसमें कि भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है। भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो वो हो जाएगा देखिए यहाँ पे वुलर झील, ठीक है। वुलर झील जो है यह एशिया की सबसे बड़ी ताजे पानी की झीलों में से एक है और यह केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर के बांदीपोरा जिले में स्थित है। आप लोग ये भी याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा सही आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है कि भारत नेपाल अंतर्राष्ट्रीय सीमा के सहारे कौन सा राज्य स्थित नहीं है? भारत नेपाल अंतर्राष्ट्रीय सीमा के सहारे कौन सा राज्य स्थित नहीं है? तो वह राज्य हो जाएगा यहाँ पे देखिए हिमाचल प्रदेश, ठीक है। हिमाचल प्रदेश जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार होगा, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए नेपाल जो है वह पांच भारतीय राज्यों उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम के साथ लगभग 1850 किलोमीटर की सीमा साझा करता है। आप लोग ये भी याद रखिएगा, ठीक है। तो चलिए उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि भीतरकनिका वन्यजीव क्षेत्र निम्नलिखित में से किसके लिए विश्व प्रसिद्ध प्रजनन स्थल है? भीतरकनिका वन्यजीव क्षेत्र निम्नलिखित में से किसके लिए विश्व प्रसिद्ध प्रजनन स्थल है? तो वो हो जाएगा देखिए कछुओं के लिए, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हो जाएगा फोर नाइन्टी, यानी कि चार सौ नब्बे नंबर क्वेश्चन होगा। कह रहा है कि करतारपुर कॉरिडोर भारत को किस देश से जोड़ता है? करतारपुर कॉरिडोर जो है यह भारत को किस देश से जोड़ता है? तो याद रखिएगा यह भारत को पाकिस्तान से जोड़ता है। ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्नलिखित वन्यजीव क्षेत्रों में से किसे भारत में सर्वप्रथम जैव मंडल आरक्षित के रूप में घोषित किया गया था? निम्नलिखित वन्यजीव क्षेत्रों में से किसे भारत में सर्वप्रथम जैव मंडल आरक्षित के रूप में घोषित किया गया था? सही आंसर है इसका देखिए नीलगिरी को, ठीक है। किसको किया गया था? नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व। तो ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए कह रहा है कि मखाना की खेती के लिए देश का अग्रणी राज्य कौन सा है? मखाना की खेती के लिए देश का अग्रणी राज्य कौन सा है? तो वह अग्रणी राज्य हो जाएगा देखिए यहाँ पे बिहार, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ जो दिया हुआ है कह रहा है इस क्वेश्चन में कि निम्नांकित में से कौन सा द्वीप भारत में अवस्थित नहीं है? निम्नांकित में से कौन सा द्वीप भारत में अवस्थित नहीं है? कौन सा द्वीप है वो? तो वो द्वीप हो जाएगा देखिए अस्तोला द्वीप, ठीक है। अस्तोला द्वीप जो है यह अरब सागर में एक छोटा निर्जन पाकिस्तानी द्वीप है। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा सही आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है इसमें कि भारत का दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट का अक्षांशीय स्थिति क्या है? भारत का दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट का अक्षांशीय स्थिति क्या है? तो इसका जो अक्षांशीय स्थिति हो जाएगा वो हो जाएगा देखिए छः डिग्री तीस मिनट नॉर्थ में, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कह रहा है इसमें कि अरुणाचल प्रदेश के ईटानगर और गुजरात के कच्छ के स्थानीय समय में कितने घंटे का अंतर है? अरुणाचल प्रदेश के ईटानगर और गुजरात के कच्छ के स्थानीय समय में कितने घंटे का अंतर है? तो सही आंसर है इसका देखिए दो घंटे का अंतर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि थालघाट, भोरघाट, पालघाट दर्रे किस पर्वत में अवस्थित है? थालघाट, भोरघाट, पालघाट दर्रे किस पर्वत में अवस्थित है? तो याद रखिएगा यह अवस्थित है पश्चिमी घाट पर्वत में, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पे कह रहा है कि सतलज से काली नदी के बीच के हिमालय को क्या कहते हैं? सतलज से काली नदी के बीच के हिमालय को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है कुमायूं हिमालय, ठीक है। क्या कहा जाता है इसे? कुमायूं हिमालय कहा जाता है, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा सही आंसर, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है कह रहा है इसमें कि विश्व के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भारत देश का क्षेत्रफल है? विश्व के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भारत देश का क्षेत्रफल है? तो वह हो जाएगा यहाँ पे देखिए 2.4 परसेंट, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनसंख्या में होने वाले परिवर्तन के मुख्य कारक निम्न में से कौन नहीं है? जनसंख्या में होने वाले परिवर्तन के मुख्य कारक निम्न में से कौन नहीं है? तो वो हो जाएगा यहाँ पे देखिए जन्म दर, ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे कह रहा है कि निम्न में से कौन सिंधु नदी की सहायक नदी नहीं है? निम्न में से कौन सिंधु नदी की सहायक नदी नहीं है? तो वह हो जाएगा यहाँ पे देखिए दिहांग नदी, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा सही आंसर।
उसके बाद है कि मयूराक्षी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना किस राज्य में है? मयूराक्षी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना किस राज्य में है? तो यह है पश्चिम बंगाल में, ठीक है। मयूराक्षी जलाशय परियोजना जो है यह मयूराक्षी नदी पर बनाई गई है और यह कहाँ है? तो पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा सही आंसर फ्रेंड्स। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है कि सिमलीपाल अभ्यारण्य किस राज्य में अवस्थित है? सिमलीपाल अभ्यारण्य किस राज्य में अवस्थित है? तो ये देखिए यह अवस्थित है कहाँ पे? ओडिशा में। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जबलपुर किस नदी के किनारे अवस्थित है? जबलपुर किस नदी के किनारे अवस्थित है? तो जबलपुर देखिए फ्रेंड्स यह नर्मदा नदी के किनारे अवस्थित है। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा सही आंसर। और जबलपुर जो है यह कहाँ पे है? यह मध्य प्रदेश में, आप लोग ये भी याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कह रहा है इसमें कि किस राष्ट्रीय राजमार्ग की लंबाई सर्वाधिक है? किस राष्ट्रीय राजमार्ग की लंबाई सर्वाधिक है? तो सही आंसर इसका देखिए एन एच सेवन का हो जाएगा, ठीक है। एन एच सेवन इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। आइए फ्रेंड्स अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। कह रहा है इसमें कि निम्न में से कौन भारत की जनजाति नहीं है? निम्न में से कौन भारत की जनजाति नहीं है? तो देखिए इसमें पख्तून जो दिया हुआ है यह भारत की जनजाति नहीं है, ठीक है। यह भारत की जनजाति नहीं है, यह दक्षिण पूर्वी अफगानिस्तान एवं पाकिस्तान के उत्तर पश्चिमी प्रांत में रहते हैं। तो ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा सही। उसके बाद अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ जो दिया हुआ क्वेश्चन नंबर हो जाएगा पाँच सौ छः नंबर और कह रहा है कि सस्य गहनता का सूत्र क्या है? सस्य गहनता का सूत्र क्या है? तो इसका सूत्र हो जाएगा देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर एक में दिया हुआ है शुद्ध बोया गया क्षेत्र बट्टे कुल बोया गया क्षेत्र गुना में 100, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 507 नंबर का क्वेश्चन होगा ये। और देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि भारत का 90 प्रतिशत सोयाबीन उत्पादन करने वाला राज्य कौन है? भारत का 90 प्रतिशत सोयाबीन उत्पादन करने वाला राज्य इनमें से कौन है? तो वो हो जाएगा देखिए यहाँ पे महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश, ठीक है। महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। यहाँ पे कह रहा है इसमें कि निम्न में से कौन रेशम का प्रकार नहीं है? निम्न में से कौन रेशम का प्रकार नहीं है? तो वो हो जाएगा यहाँ पे अल्पाका। अल्पाका जो है यह एक रेशम का प्रकार नहीं है, याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का सर्वाधिक भूकंप के खतरे का जोन कौन सा है? भारत का सर्वाधिक भूकंप के खतरे का जोन कौन सा है? तो वह जोन हो जाएगा देखिए जोन फाइव हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर फ्रेंड्स। उसके आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि गुलाबी क्रांति संबंधित है। गुलाबी क्रांति, तो देखिए गुलाबी क्रांति यहाँ पे इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, ऑप्शन इसका नहीं दिया, ऑप्शन नंबर चार इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्न में से किस राज्य में तेल शोधक कारखाना नहीं है? निम्न में से किस राज्य में तेल शोधक कारखाना नहीं है? तो वह राज्य यहाँ पे छत्तीसगढ़ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन। नेक्स्ट, रेलपथ के नैरो गेज की चौड़ाई होती है।
रेल पथ के नैरो गेज की चौड़ाई कितनी होती है? सही आंसर इस क्वेश्चन का यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 513 में कह रहा है कि गंगा में दक्षिण की ओर से मिलने वाली नदी नहीं है। गंगा में दक्षिण की ओर से मिलने वाली नदी नहीं है, कौन से वह है वो? तो देखिए वो हो जाएगा यहाँ पे सोन नदी, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ आप कह रहा है इसमें कि निम्न में से किस स्थान पर राष्ट्रीय स्तर का अनुसंधान केंद्र नहीं है? निम्न में से किस स्थान पर राष्ट्रीय स्तर का अनुसंधान केंद्र नहीं है? तो वह जगह हो जाएगा यहाँ पे इनमें से कोई नहीं, ठीक है, इनमें से कोई नहीं होगा, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि निम्न में से कौन सा नगर यमुना नदी के किनारे नहीं बसा है? निम्न में से कौन सा नगर यमुना नदी के किनारे नहीं बसा हुआ है? तो देखिए फ्रेंड्स वो हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर तीन यानी कि अयोध्या, ठीक है, अयोध्या जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। और अयोध्या जो है यह सरयू नदी के तट पर स्थित है, तो ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 516 नंबर का क्वेश्चन होगा और इसमें है कि 2011 की जनगणना के आधार पर बिहार भारत का कौन सा सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, यानी कि तीसरा जो है सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य हो जाएगा, ठीक है, तीसरा सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य जो है हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए इसमें है कि यमुना नदी का उद्गम किस राज्य से होता है? यमुना नदी का उद्गम किस राज्य से होता है? सही आंसर इस क्वेश्चन का उत्तराखंड से होता है, ठीक है, कहाँ से होता है? उत्तराखंड, ऑप्शन नंबर चार इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है कि हीराकुंड बांध किस नदी पर बनाया गया है? हीराकुंड बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो यह बनाया गया है महानदी नदी पर बनाया गया है, ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें कह रहा है कि टिहरी बांध नदियों के संगम पर स्थित है। टिहरी बांध नदियों के संगम पर स्थित है, तो यह स्थित है भागीरथी एवं भील गंगा के संगम पर, यानी कि ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं अगला क्वेश्चन में कह रहा है कि इंटीग्रल कोच फैक्ट्री स्थित है। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री स्थित है कहाँ? तो यह स्थित है देखिए पेराम्बूर में, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद नेक्स्ट में कह रहा है कि मध्य रेल मंडल का मुख्यालय कहाँ है? मध्य रेल मंडल का मुख्यालय कहाँ है? तो मध्य रेल मंडल का मुख्यालय है मुंबई सी एस टी में, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। नेक्स्ट चलिए देख लीजिए। देखिए कह रहा है कि भाखरा नांगल बांध किस नदी पर बना हुआ है? भाखरा नांगल बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो यह बना हुआ है सतलज नदी पर, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। और अगला क्वेश्चन में कह रहा है जोग जलप्रपात स्थित है। जोग जलप्रपात स्थित है, तो यह स्थित है देखिए शरावती नदी पर, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ जो दिया हुआ है, कह रहा है इस क्वेश्चन में कि नामदाफा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। नामदाफा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है कहाँ? तो यह स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। कह रहा है इसमें क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 525। कह रहा है कि सोन नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? सोन नदी का उद्गम स्थल, तो सोन नदी का उद्गम स्थल जो है वह है अमरकंटक की पहाड़ी। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए नेक्स्ट देख लेंगे। यहाँ पे कह रहा है कि पूगा घाटी स्थित है। पूगा घाटी स्थित है कहाँ? तो पूगा घाटी जो है यह लद्दाख में स्थित है। ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। नेक्स्ट है अंकलेश्वर स्थित है कहाँ पे? अंकलेश्वर, तो अंकलेश्वर जो है यह गुजरात में है। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 528। कह रहा है कि नामेरी टाइगर रिजर्व भारत के किस राज्य में स्थित है? नामेरी टाइगर रिजर्व भारत के किस राज्य में स्थित है? तो यह स्थित है भारत के असम राज्य में। ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। नेक्स्ट है कि भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो वह हो जाएगा यहाँ पे देखिए वुल्लर झील। ठीक है, वुल्लर झील जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा सही आंसर फ्रेंड्स। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पिट्टी द्वीप पक्षी अभ्यारण्य स्थित है। पिट्टी द्वीप पक्षी अभ्यारण्य स्थित है कहाँ पे? तो यह स्थित है लक्षद्वीप में। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए इसमें कह रहा है कि भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें डेवला पास यानी कि डेवला दर्रा स्थित है? भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें डेवला दर्रा स्थित है? तो यह स्थित है हिमाचल प्रदेश में। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है, देखिए फ्रेंड्स कह रहा है इस क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र भारत का जैव विविधता हॉट स्पॉट का प्रतिनिधित्व करता है? निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र भारत का जैव विविधता हॉट स्पॉट का प्रतिनिधित्व करता है? तो वह हो जाएगा देखिए पश्चिमी घाट, यानी कि ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा सही आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। कह रहा है कि निम्न श्रेणियों में से कौन सी पश्चिमी घाट का भाग नहीं है? निम्न श्रेणियों में से कौन सी पश्चिमी घाट का भाग नहीं है? तो वह हो जाएगा यहाँ पे देखिए कॉमेट। ठीक है, कॉमेट जो है यह उत्तराखंड के गढ़वाल क्षेत्र में नंदा देवी के बाद दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत है और यह उत्तराखंड के चमोली जिले में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा सही आंसर। नेक्स्ट है तिलैया बांध किस नदी पर निर्मित है? तिलैया बांध किस नदी पर निर्मित है? तो देखिए सही आंसर इस क्वेश्चन का यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, यह बराकर नदी पर है। ऑप्शन नंबर एक इस, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कोडरमा किसके खनन के लिए जाना जाता है? कोडरमा किसके खनन के लिए जाना जाता है? तो सही आंसर है देखिए अभ्रक खनन के लिए जाना जाता है। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए कह रहा है कि रेगुर मिट्टियाँ इस नाम से भी जानी जाती है। रेगुर मिट्टी को और किस नाम से जाना जाता है, यही पूछ रहा है इस क्वेश्चन में। तो रेगुर मिट्टी जो है यह काली मिट्टी के नाम से भी जानी जाती है। ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन में कह रहा है अगला क्वेश्चन यहाँ कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? तो देखिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर पाँच, उपर्युक्त में से कोई नहीं या फिर उपर्युक्त में से जो है एक से अधिक हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्नलिखित नदियों को ध्यान में रखते हुए कावेरी नदी की सहायक नदियों की पहचान कीजिए। पहचान यहाँ पे करना है। आइए पहले इस क्वेश्चन को पहले पूरा कर लेते हैं। देखिए इस क्वेश्चन को और आगे यहाँ पे दिया हुआ है, कह रहा है कि निम्नलिखित कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, केवल एक, दो और चार हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन में जो दिया हुआ आप लोग देख लीजिएगा, एक, दो और चार हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा पाँच सौ उनतालीस। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पाँच सौ उनचालीस कह रहा है इसमें जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा एक सही नहीं है? जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा एक सही नहीं है? तो वह हो जाएगा यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर इस क्वेश्चन का देखिए पाँच हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर पाँच इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो दिया हुआ है कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत में कहवा उत्पादन में अग्रणी है? कहवा उत्पादन में अग्रणी है तो वो हो जाएगा यहाँ पे कर्नाटक, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि जनगणना 2011 के अनुसार अनुसूचित जनजाति का अधिकतम प्रतिशत जिस राज्य में पाया जाता है वह है, जिस राज्य में पाया जाता है वह है, तो देखिए वह यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, यानी कि मिजोरम हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा? मिजोरम इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पाँच सौ बयालीस कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीन, नेयर छत्तीसगढ़ जो दिया हुआ यह सही सुमेलित नहीं है। ठीक है, नेयर यहाँ जो दिया हुआ छत्तीसगढ़ यह सही सुमेलित नहीं होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे पाँच सौ तैंतालीस हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा? पाँच सौ तैंतालीस। और देखिए ये कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में से किस एक कृषि उपज का भारत विश्व में सर्वाधिक उत्पादक है? निम्नलिखित में से किस एक कृषि उपज का भारत विश्व में सर्वाधिक उत्पादक है? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का यहाँ पे तिलहन हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर दो इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का दूस भारत का दूसरे स्थान पर सर्वाधिक जनसंख्या वाला शहर कौन सा है? तो वह शहर यहाँ पे हो जाएगा देखिए दिल्ली, ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे देखिए कह रहा है कि इनमें से कौन सा लौह इस्पात कारखाना समुद्र तट पर स्थित है? इनमें से कौन सा लौह इस्पात कारखाना समुद्र तट पर स्थित है? तो वह हो जाएगा देखिए विशाखापट्टनम, ऑप्शन नंबर तीन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या को जनसंख्या क्या कहते हैं? तो देखिए प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या को जनसंख्या घनत्व कहा जाता है। ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा सही आंसर। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स, कह रहा है कि पूर्वोत्तर भारत के सात बहनों में कौन सा राज्य शामिल नहीं है? पूर्वोत्तर भारत के सात बहनों में कौन सा राज्य शामिल नहीं है? तो देखिए फ्रेंड्स इसमें हिमाचल प्रदेश शामिल नहीं होगा, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा सही आंसर। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ जो दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर 548 कह रहा है इसमें कि पूर्वी मध्य रेलवे जोन का मुख्यालय स्थित है। पूर्वी मध्य रेलवे जोन का मुख्यालय स्थित है तो यह स्थित हो जाएगा। देखिए यहाँ पे हाजीपुर ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है, देखिए पहले खाली जगह दिया, कह रहा है कि और ताप्ती नदियाँ एक दूसरे के लगभग समानांतर बहती है लेकिन विपरीत दिशाओं में खुद को खाली कर लेती है। तो वह नदी देखिए यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, यानी कि नर्मदा की बात यहाँ पे हो रहा है, नर्मदा, ठीक है। नर्मदा और ताप्ती नदियाँ एक दूसरे के लगभग समानांतर बहती है लेकिन विपरीत दिशाओं में खुद को खाली कर लेती है। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही आंसर। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि भारत का सबसे बड़ा तेल शोधन कारखाना कहाँ स्थित है? भारत का सबसे बड़ा तेल शोधन कारखाना कहाँ स्थित है? तो यह है जामनगर में, ठीक है। कहाँ पे है यह? जामनगर में है, आप लोग याद रखिएगा। जामनगर कहाँ? गुजरात। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर स्थित है? सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो यह स्थित है नर्मदा नदी पर। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देख लीजिए, कह रहा है कि पिलानी निम्न में किस प्रकार का नगर है? पिलानी निम्न में किस प्रकार का नगर है? तो वह हो जाएगा यहाँ पे देखिए शैक्षिक नगर, ऑप्शन नंबर चार होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस शहर में हीरा तराशने का कार्य उद्योग है? भारत के किस शहर में हीरा तराशने का कार्य उद्योग है? तो वो हो जाएगा यहाँ पे देखिए सूरत शहर, जो कि गुजरात में, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? भारतीय वन्यजीव अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? तो याद रखिएगा यह लागू किया गया था उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही आंसर। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? तो देखिए फ्रेंड्स यह यहाँ पे हो जाएगा ओडिशा राज्य, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, पाँच सौ छप्पन नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा। और इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा गार्डन नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा गार्डन नहीं है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा कोलकाता। यहाँ पे जो ईडन गार्डन दिया हुआ है यह एक वास्तव में गार्डन है, बल्कि एक यह खेल का मैदान है। तो ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है कि मोती मोतीहारी अमलेखगंज पाइपलाइन भारत एवं किसके मध्य पेट्रोलियम उत्पादों के व्यापार को सुलभ बनाती है? तो यह बनाती है भारत एवं नेपाल, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से राज्य की राजधानी ईटानगर है? निम्नलिखित में से कौन से राज्य की राजधानी ईटानगर है? राइट आंसर है अरुणाचल प्रदेश राज्य की राजधानी कहाँ है? ईटानगर। तो ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि कांडला नगर मुख्यतः किसके लिए जाना जाता है? कांडला नगर मुख्यतः किसके लिए जाना जाता है? तो यह जाना जाता है प्रमुख समुद्री बंदरगाह के लिए। ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का सही आंसर है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रांची शहर निम्नलिखित में से किस राज्य की राजधानी है? तो देखिए झारखंड की राजधानी है रांची, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि लद्दाख, गिलगिट और पाकिस्तान से होकर कौन सी नदी बहती है? तो वह नदी हो जाएगा, देखिए यहाँ पे सिंधु नदी, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किस राज्य में अवस्थित है? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान तो यह अवस्थित है असम राज्य में, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया है, कह रहा है इसमें कि भारत के किस राज्य में तेजू हवाई अड्डा स्थित है? भारत के किस राज्य में तेजू हवाई अड्डा स्थित है? तो यह स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। तेजू हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? तो यह अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। देखिए नेक्स्ट यहाँ पे है कि नवाबों का शहर के नाम से जाना जाता है। नवाबों का शहर के नाम से किसे जाना जाता है? राइट आंसर है लखनऊ को नवाबों के शहर के नाम से जाना जाता है, तो ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस राज्य में एशियाई सिंह पाए जाते हैं? निम्नलिखित में से किस राज्य में एशियाई सिंह पाए जाते हैं? सही आंसर है गुजरात राज्य, जो कि ऑप्शन नंबर चार में दिया हुआ है। आइए फ्रेंड्स अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि किस शहर में भारत की प्रथम रेल यूनिवर्सिटी स्थित है? किस शहर में भारत की प्रथम रेल यूनिवर्सिटी स्थित है? तो यह गुजरात के वडोदरा में स्थित है, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है। भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कहाँ पे है? तो यह है केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में, ठीक है, डल झील हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब अगला क्वेश्चन में कह रहा है कि भारत नेपाल अंतर्राष्ट्रीय सीमा के सहारे कौन सा राज्य स्थित नहीं है? भारत नेपाल अंतर्राष्ट्रीय सीमा के सहारे कौन सा राज्य स्थित नहीं है? तो वह हो जाएगा यहाँ पे देखिए हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन नंबर चार इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इसमें कह रहा है कि भितरकनिका वन्यजीव क्षेत्र निम्नलिखित में से किसके लिए विश्व प्रसिद्ध प्रजनन स्थल है? तो वो हो जाएगा यहाँ पे कछुओं के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा है करतारपुर कॉरिडोर भारत को किस देश से जोड़ता है? सही आंसर है भारत को पाकिस्तान से जोड़ता है ये। अब आइए अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन जो दिया हुआ है, देखिए फ्रेंड्स कह रहा है इस क्वेश्चन में कि निम्नलिखित वन्यजीव क्षेत्रों में से किसे भारत में सर्वप्रथम जैव मंडल आरक्षित के रूप में घोषित किया गया था? तो यह घोषित किया गया था नीलगिरी को, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट यहाँ पे कह रहा है कि भारत में निर्मित सबसे तेज ट्रेन 18 का नया नाम क्या है? भारत में निर्मित सबसे तेज ट्रेन 18 का नया नाम क्या है? तो इसका नया नाम हो जाएगा देखिए Vande Bharat express, option number तीन हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कह रहा है इसमें कि मखाना की खेती के लिए देश का अग्रणी राज्य कौन सा है? तो वह हो जाएगा यहाँ पे देखिए बिहार, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो दिया हुआ है, कह रहा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में साक्षरता दर लगभग कितना प्रतिशत है? सही आंसर है देखिए लगभग अठहत्तर प्रतिशत हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है, कह रहा है इसमें कि बेलाडीला श्रेणी किस जिले में स्थित है? बेलाडीला श्रेणी किस जिले में स्थित है? तो यह यहाँ पे हो जाएगा देखिए बेलाडीला जो यह छत्तीसगढ़ के दांतेवाड़ा जिले में अवस्थित है। छत्तीसगढ़ के दांता दांतेवाड़ा जिले में आप लोग याद रखिएगा, जो कि ऑप्शन में यहाँ पे नहीं दिया हुआ है। ठीक है, अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कह रहा है इसमें कि अमन फसल संबंधित है।
अमन फसल संबंधित है? तो अमन फसल जो है यह संबंधित है धान से, ऑप्शन नंबर चार होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी मुहाना बनाती है? निम्न में से कौन सी नदी मुहाना यानी कि एस्चुरी बनाती है? तो वह नदी यहाँ पे हो जाएगा देखिए नर्मदा नदी, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर होगा फ्रेंड्स। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में सर्वाधिक क्षेत्र में फैले हुए वन है, भारत में सर्वाधिक क्षेत्र में फैले हुए वन है तो वह हो जाएगा यहाँ पे उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है कि सुंदरी वृक्ष में पाए जाते हैं, सुंदरी वृक्ष में पाए जाते हैं, राइट आंसर है यहाँ पे मैंग्रोव वन में पाए जाते हैं। सुंदरी वृक्ष जो है ये कहाँ पे पाया जाता है? तो यह मैंग्रोव वन में पाया जाता है, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर दक्षिण गलियारा जोड़ता है, उत्तर दक्षिण गलियारा जोड़ता है तो सही है इसका देखिए श्रीनगर कन्याकुमारी को, श्रीनगर कन्याकुमारी ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। कह रहा है कि भारत में लौटते मानसून की ऋतु की अवधि है, भारत में लौटते मानसून की ऋतु की अवधि यहाँ पे पूछा जा रहा है, तो देखिए वह हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर चार यानी कि अक्टूबर से नवंबर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है कि 1917 में देश की पहली जूट मिल कहाँ स्थापित की गई थी? 1917 में देश की पहली जूट मिल कहाँ स्थापित की गई थी? तो यह स्थापित किया गया था देखिए कलकत्ता में, ठीक है। कहाँ पे किया गया था? कलकत्ता में स्थापित किया गया था, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। आइए फ्रेंड्स अब अगला क्वेश्चन देख लीजिए। कह रहा है कि कर्नाटक में होने वाली ग्रीष्म ऋतु की वर्षा को कहते हैं, कर्नाटक में होने वाली ग्रीष्म ऋतु की वर्षा को क्या कहा जाता है? तो उसे आम्र वर्षा कहा जाता है, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो दिया हुआ है इसमें है कि भारत की जलवायु है, भारत की जलवायु है, तो भारत की जो जलवायु है वह है देखिए उष्णकटिबंधीय मानसूनी, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। और आइए फ्रेंड्स अब देखते हैं इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में से कौन सी रबी फसल नहीं है, निम्नलिखित में से कौन सी रबी फसल नहीं है? तो यहाँ पे देखिए ज्वार जो दिया हुआ है यह रबी फसल के अंतर्गत नहीं आता है, बाकी गेहूं, चना, सरसों ये सब के सब रबी फसल के उदाहरण है। तो ऑप्शन नंबर चार इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था आज का सेशन, और आज के सेशन में हम लोग लगभग 100 प्लस एमसीक्यूज कवर किए हैं भारत के भूगोल टॉपिक से। उम्मीद करते हैं कि आज का सेशन भी आप लोगों के अपकमिंग एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। और फ्रेंड्स अगर आप लोग, आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए तो हमारे Telegram channel से जुड़ जाइए, वहाँ से इसका पीडीएफ भी आप लोग डाउनलोड करके रिवीजन कर सकते हैं। तो ऐसे वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। नेक्स्ट वीडियो में दोबारा फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।